नमस्कार, News4Nation देख रहे हैं आप और मैं हूं शुभे आपके साथ। bihar में 2016 से ही शराबबंदी कानून प्रभावी कर दिया गया था, लेकिन उस वक्त से लेकर आज तक लगातार खबरों में आप कई बार देखते होंगे कि शराबबंदी को लेकर कई सारी बातें सामने आती है। कभी शराब की तस्करी सामने आती है तो कभी पुलिस वाले ही शराब पीकर नाचते नजर आते हैं। ये तमाम तरह की खबरें शराब को लेकर सामने आती है, लेकिन इन सब के बीच लगातार मुख्यमंत्री nitish kumar की ओर से इस बात के प्रयास किए जा रहे हैं कि पूर्ण रूप से bihar में शराबबंदी हो जाए और शराबबंदी कानून को और भी ज्यादा प्रभावी बनाने के लिए अब नए-नए कानून और नियम बनाए जा रहे हैं। अब इसी को लेकर एक बार फिर से मुख्यमंत्री nitish kumar ने एक्शन लिया है और शराबबंदी कानून को और भी ज्यादा प्रभावी ढंग से bihar में लागू करने के लिए कुछ और नए नियम और कड़े नियम बनाए हैं। क्या है ये बड़ा फैसला, आपको बताते हैं। bihar में शराबबंदी अभियान को प्रभावी तरीके से लागू करने के लिए प्रमंडलीय आयुक्त ने सभी डीएमएसपी को शराब के कारोबार में शामिल व्यक्तियों के खिलाफ कठोर कार्रवाई करने का निर्देश दिया है। उन्होंने कहा कि अगर किसी मकान एवं गोदाम में शराब जब्त की जाती है तो उस मकान और गोदाम को भी नीलाम कर दिया जाएगा। उन्होंने सभी डीएमएसपी को सख्ती से अनुपालन सुनिश्चित कराने को कहा है। प्रमंडलीय आयुक्त संजय कुमार अग्रवाल ने समीक्षा बैठक की थी। प्रमंडलीय आयुक्त ने जब्त वाहनों को जिलावार समीक्षा करते हुए पाया कि वाहनों की नीलामी प्रक्रिया में तेजी आई है। उन्होंने सभी डीएम को विगत दो माह में नीलाम वाहनों की अनुमंडलवार समीक्षा कर रिपोर्ट देने को कहा। साथ ही थानावार और उत्पाद विभाग द्वारा जब्त वाहनों की अद्यतन स्थिति व उसकी नीलामी के बारे में समीक्षा करने को कहा। शराब का अवैध उत्पादन, सेवन, भंडारण और बिक्री और परिवहन के खिलाफ अभियान तेज कर कार्रवाई करने का निर्देश दिया गया है। आयुक्त ने अपराध पर अंकुश लगाने के लिए थानावार रात्रि गश्ती तेज करने तथा डीएसपी को मॉनिटरिंग करने का निर्देश दिया है। गश्ती के दौरान असामाजिक तत्वों पर विशेष नजर रखने का निर्देश दिया गया है। साथ ही एसएसपी, एसपी एवं डीएसपी को थाने का औचक निरीक्षण करने तथा कार्यरत अधिकारियों एवं कर्मियों को तत्पर रखने का निर्देश दिया। थाना स्तर पर ही भूमि विवाद को निपटाने की भी बात कही गई है और इसलिए वैसे मामलों पर अंचला अधिकारी एवं थाना अध्यक्ष द्वारा संयुक्त रूप से थाना स्तर पर ही सुनवाई कर व स्थलीय निरीक्षण कर मामलों के निपटारे किए जाएंगे। सभी डीएमएसपी को संयुक्त बैठक की कार्रवाई को प्रभावी बनाने तथा लगातार समीक्षा कर प्रगति लाने का निर्देश दिया गया है। बैठक में आईजी संजय सिंह, डीएम डॉक्टर चंद्रशेखर सिंह आदि मौजूद रहे। तो आपको बता दें कि प्रमंडलीय आयुक्त की तरफ से इस बात के दिशा निर्देश दिए गए हैं, नए नियम बताए गए हैं कि अगर किसी भी मकान या गोदाम से शराब बरामद की जाती है तो उस मकान या गोदाम को भी नीलाम कर दिया जाएगा। तो फिलहाल शराबबंदी को लेकर नए नए कानून, नए नए नियम bihar सरकार की तरफ से बनाए जा रहे हैं। हालांकि ये कितने प्रभावी होंगे इसको लेकर तो हम सभी को थोड़ा इंतजार करना होगा। फिलहाल के लिए इतना ही। ऐसे ही अपडेट्स के लिए आप हमारे साथ बने रहिए और देखते रहिए News4Nation. नमस्कार।